नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Happy Foods की एक नई वीडियो में। मेरा नाम है संदीप यादव। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे, जैसे हर वीडियो में हम बात करते हैं फ्रूट्स को लेकर बहुत सारे मिनरल्स को लेकर, विटामिन्स को लेकर, एंटीऑक्सीडेंट को लेकर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे कि आपको अपनी डाइट में फ्रूट को क्यों शामिल करना चाहिए, क्या-क्या उनके पोषक तत्व हमारे शरीर को प्राप्त होते हैं, क्या फ़ायदे होते हैं, कितने फ़ायदेमंद है अगर हम डेली फ्रूट्स का सेवन करते हैं, अपनी डाइट में शामिल करते हैं। दोस्तों, अगर एक्सपर्ट की माने तो एक्सपर्ट ये कहते हैं लगभग अपनी डाइट का आपको 25% जो कैलोरीज है उसका इंटेक फ्रूट से करना चाहिए, उसकी पूर्ति आपको फलों से करनी चाहिए। फलों का सेवन करना हमारे लिए बेहद आवश्यक है। बहुत सारे विटामिन उससे मिलते हैं, बहुत सारे ऐसे खनिज तत्व जो हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं, जो डाइटरी रूप में अवेलेबल रहते हैं फ्रूट्स में, वो बहुत अच्छी मात्रा में फ्रूट से, फलों से हमें प्राप्त होते हैं। साथ ही साथ बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट जो हमारे शरीर के लिए बेहद आवश्यक हैं, बहुत सारे संक्रमणों से बचाने का काम करते हैं, उन तमाम चीज़ों के लिए फ़ायदेमंद है अगर हम नियमित रूप से उनको अपने खाने में शामिल करते हैं। तो दोस्तों, जानते हैं आज की वीडियो में कि फलों को खाने से हमारे शरीर पर क्या-क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ते हैं, क्या फ़ायदे हमारे शरीर पर उसके होते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर बात करें, वो मेरे साथी जिनका डाइजेशन गड़बड़ है, यानी कि उनको डाइजेशन की प्रॉब्लम रहती है, तो उनको ज़रूर अपनी डाइट में फलों को शामिल करना चाहिए। इसमें बहुत अच्छी मात्रा में डाइटरी फाइबर प्राप्त होता है, जो आपको कब्ज़ जैसी प्रॉब्लम या आपके मेटाबॉलिज्म से संबंधित प्रॉब्लम या आपको कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम जो रहती है उसको दूर करने में आपकी हेल्प करता है। बहुत अच्छी मात्रा में डाइटरी फाइबर प्राप्त होगा जो आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद होगा। डाइटरी फाइबर के साथ साथ इसमें थोड़ा सॉलिड फाइबर भी रहता है जो आपको कॉन्स्टिपेशन से बचाने का काम करता है। दोस्तों, इसी क्रम में अगर बात करें, वो मेरे साथी जिनको ब्लड प्रेशर थोड़ा सा अनियंत्रित रहता है, उनके लिए फ़ायदेमंद है कि आप अपने ब्लड प्रेशर को अगर कंट्रोल करना चाहते हैं तो नियमित रूप से आप फलों का सेवन करिए, ये आपके ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने का काम करेगा। दोस्तों, इसी क्रम में अगर बात करें, वो मेरे साथी जिनको डायबिटिक प्रॉब्लम है उनके लिए बेहद फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि इसमें डाइटरी फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में प्राप्त होता है। साथ ही साथ कार्बोहाइड्रेट जो आपको प्राप्त होगी वो धीरे-धीरे आपकी बॉडी में डाइजेस्ट होगी, जिससे आपका जो ब्लड शुगर है एकदम से ना बढ़ के धीरे-धीरे बढ़ेगा और ये एक तरह से आपके ब्लड शुगर को नियंत्रित करने का काम करेंगे। दोस्तों, अगर बात करें इससे, अगर कोलेस्ट्रॉल की बात की जाती है तो आप नियमित रूप से फल का सेवन करेंगे, इसमें बहुत अच्छे विटामिन्स आपको प्राप्त होंगे जो आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को डाउन करने का काम करते हैं। जो आपके ब्लड में कोलेस्ट्रॉल जमा रहता है उसको पिघला कर ये बाहर करने का काम करते हैं। साथ ही साथ जो एचडीएल है उसका बनने का जो प्रोसेस है उसको बढ़ाने का ये काम करता है। ब्लड प्रेशर की बात की जैसे हमने, और इसमें दूसरी बात की कि ये कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करता है, तो सीधे-सीधे आपको हार्ट संबंधी बीमारियों से आपको बचा कर रखेगा।
साथ ही साथ वो मेरे साथी जो अपनी स्किन को लेकर या अपने बालों को लेकर अवेयर रहते हैं, इसमें फलों में बहुत अच्छी मात्रा में आपको विटामिन ए प्राप्त होता है, विटामिन सी प्राप्त होता है, विटामिन ई प्राप्त होता है, जो आपके बालों के लिए, आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है, फ़ायदेमंद है। साथ ही साथ इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं वो आपके शरीर में जो फ्री रेडिकल्स हैं उनको किल करते हैं, उनको ख़त्म करते हैं, जो सीधे सीधे आपकी स्किन के लिए, आपकी बालों के लिए फ़ायदेमंद है, उनके स्वास्थ्य के लिए। दोस्तों, अगर बात करें वो मेरे साथी जो वज़न कम करना चाहते हैं उनके लिए बेहद फ़ायदेमंद होगा कि अपनी डाइट में जितनी भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके 25 परसेंट पूर्ति आप फलों से कीजिए, उतनी मात्रा में आपको कैलोरीज जो है वो फलों से लेनी चाहिए। बहुत अच्छा होगा अगर आप डाइटरी फाइबर का सेवन करेंगे, आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा, जो एनर्जी लेवल है वो ज़्यादा रहेगा, आपकी मसल्स अच्छी ग्रो करने में ये आपकी हेल्प करेंगे, आपके पाचन क्रिया को सुधार कर। दोस्तों, अगर इसी क्रम में बात करें वो मेरे साथी जो चाहते हैं कि एक हेल्दी लाइफ जिएं, बहुत एनर्जेटिक फील करना चाहते हैं, उनके लिए अच्छा होगा, क्योंकि इसमें जो आपको तत्व प्राप्त होते हैं वो आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए बेहद अच्छे हैं। चाहे आप विटामिन्स की बात कर लीजिए, मिनरल्स की बात कर लीजिए, एंटीऑक्सीडेंट की बात कर लीजिए, तमाम तरह से ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। दोस्तों, इसमें विटामिन सी, जो जैसा मैंने बताया, विटामिन सी की अच्छी मात्रा पाई जाती है। विटामिन सी सीधा सीधा इम्यूनिटी बूस्टर है, जो तमाम तरह के संक्रमणों से आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट रखता है, वो तमाम तरह के संक्रमणों से आपको बचा कर रखता है। तो फ्रूट्स खाने के अपने आप फ़ायदे हैं दोस्तों, नियमित रूप से खाइए, जो भी सीजनल फ्रूट जो भी आपकी मार्केट में ईजिली अवेलेबल हो, कोशिश करिएगा किसी भी टाइम आप दिन में ब्रेकफास्ट के टाइम कीजिए, लंच से पहले कीजिए, लंच के बाद इसका सेवन कीजिए, ये तमाम तरह से आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो दोस्तों, यही आज की वीडियो का कंटेंट था। वीडियो आपको पसंद आई है लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नमस्कार।